हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे हमारे कुछ economics के थ्री मार्कर पर। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये थ्री मार्कर की सीरीज पसंद आती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शीघ्रतिशीघ्र आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो सभी से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट आपको हमारे चैनल के माध्यम से लगातार उपलब्ध कराया जा रहा है। आज का हमारा पहला थ्री मार्कर है चम्बल एक्सप्रेस वे। तो दोस्तों, जो चम्बल एक्सप्रेस वे है यह आपके एमपी सेक्शन को भी कवर करेगा, साथ ही साथ यह economics और ज्योग्राफी में आपके लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण होगा। तो हमारा पहला थ्री मार्कर है चम्बल एक्सप्रेस वे। तो चंबल नदी के सहारे यह विकसित किया जा रहा है और यह 303 किलोमीटर लंबा सिक्स लेन एक्सप्रेस वे होगा। यह एक्सप्रेस वे मध्य प्रदेश के श्योपुर, मुरैना और गोहद, श्योपुर, मुरैना और गोहद, गोहद भिंड जिले की एक तहसील है, वहाँ से होकर गुजरेगा। यह राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश राज्यों से होकर जाने वाला एक राजमार्ग कोटा और इटावा को भी जोड़ेगा। यह मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश से जाने वाला राजमार्ग है। साथ ही साथ यह राजमार्ग कोटा और इटावा को भी जोड़ेगा। तो इस प्रकार से यह चम्बल एक्सप्रेस वे है जो चंबल नदी के सहारे 303 किलोमीटर तक विकसित किया जा रहा है और यह एक सिक्स लेन एक्सप्रेस वे है। यह मध्य प्रदेश के तीन जिलों से होकर गुजरेगा, जिनमें प्रमुख है मुरैना, श्योपुर और गोहद। इसके पश्चात हमारा अगला थ्री मार्कर जो है वह है M P M S M E. M P M S M E का गठन, M P M S M E का गठन हुआ था 5 अप्रैल 2016 को M P M S M E का गठन किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? तो मध्य प्रदेश में सामाजिक आर्थिक विकास के साथ रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना इसका एक प्रमुख उद्देश्य रखा गया है। एमएसएमई द्वारा सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उपक्रमों के लिए ऋण के अलावा तकनीकी सुविधा भी मुहैया कराई जाती है। दोस्तों, इस प्रकार से अगर आप 2019 की मुख्य परीक्षा और 2020 की मुख्य परीक्षा दोनों में ही अगर आप इसी प्रकार से थ्री मार्कर लिखेंगे तो आपको अच्छे नंबर मिलने की संभावना बढ़ जाती है। इसमें से आपको तीन में से तीन नंबर मिलने की संभावनाएँ रहेंगी आप ये अगर इसी प्रकार से थ्री मार्कर को लिखते हैं। तो हम एक बार पुनः चर्चा कर लेते हैं MP MSME के संबंध में। तो इसका गठन हुआ था 5 अप्रैल 2016 को मध्य प्रदेश में माइक्रो स्मॉल मिडिल एंटरप्राइजेस के गठन का जो प्रस्ताव लाया गया था या जब गठन किया गया था तो वह 5 अप्रैल 2016 को गठन किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य मध्य प्रदेश में सामाजिक आर्थिक विकास के साथ साथ रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना।
और एमएसएमई के द्वारा सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उपक्रमों के लिए ऋण के अलावा तकनीकी सुविधाएँ भी मुहैया कराई जाती हैं। इसके पश्चात जो हमारा अगला थ्री मार्कर है वह है व्यापारिक गुट। व्यापारिक गुट क्या होते हैं? तो हम एक बार व्यापारिक गुट के विषय में चर्चा कर लेते हैं। कुछ देशों के समूह का संघ जो सदस्य देशों के खिलाफ सदस्य देशों के हितों की रक्षा के लिए बनाया जाता है। तो ऐसे देशों के समूह का संघ जो सदस्य देशों के खिलाफ सदस्य देशों के हितों की रक्षा करने के लिए बनाया जाता है, उसे हम व्यापारिक गुट कहते हैं। व्यापारिक गुट के उदाहरण क्या क्या हैं? तो ईयू अर्थात यूरोपीय यूनियन, नाफ्टा और आसियान, ये प्रमुख व्यापारिक गुटों के उदाहरण हैं। इनके उद्देश्य क्या होते हैं? तो व्यापारिक गुट बनाने का जो उद्देश्य होता है एक आंतरिक बाजार बनाना। व्यापारिक गुट बनाने का उद्देश्य एक आंतरिक बाजार को बनाना होता है। हम एक बार पुनः चर्चा कर लेते हैं व्यापारिक गुट के विषय में। तो व्यापारिक गुट जो होते हैं वह कुछ देशों के समूहों का एक संघ होता है जो सदस्य देशों की रक्षा करने के लिए बनाया जाता है, जैसे यूरोपीय यूनियन, नाफ्टा, आसियान आदि यह प्रमुख व्यापारिक गुट के उदाहरण हैं। इनका उद्देश्य क्या होता है? तो व्यापारिक गुट बनाने का उद्देश्य होता है एक आंतरिक बाजार बनाना, यह व्यापारिक गुटों का उद्देश्य होता है। दोस्तों, इसी प्रकार से आप हमारे संपूर्ण नोट्स परचेज कर सकते हैं। हमारे जो संपूर्ण नोट्स की सीरीज है वह मात्र चार हज़ार रुपये में आपको उपलब्ध कराई जा रही है, जिसमें सभी विषयों से संबंधित नोट्स उपलब्ध कराए जा रहे हैं। और इसके अंतर्गत आपको 2019 की मुख्य परीक्षा और 2020 की मुख्य परीक्षा दोनों के लिए ही यह नोट्स अत्यंत ही लाभकारी होंगे। साथ ही साथ यह जो नोट्स हैं वह साढ़े आठ सौ से अधिक अंक आपको मुख्य परीक्षा में दिलाने के लिए कारगर सिद्ध होंगे, क्योंकि इन्हें हमने प्रश्नोत्तर शैली में बनाया है और साथ ही साथ इनकी भाषा अत्यंत ही सहज है, जो याद करने में आपको आसानी से याद हो जाएंगे और आसानी से याद करने की सुविधा इसमें उपलब्ध कराई गई है, क्योंकि जब भाषा सरल होती है तो हमें आसानी से याद हो जाती है। हमारा जो अगला थ्री मार्कर है वह है वित्त पूंजी। वित्त पूंजी क्या है? तो किसी कंपनी की भौतिक परिसंपत्ति के विपरीत चल संपत्ति को वित्त पूंजी कहते हैं। किसी कंपनी की भौतिक भौतिक परिसंपत्ति के विपरीत चल संपत्ति को वित्त पूंजी कहते हैं। वित्त पूंजी के अंतर्गत स्टॉक, गोल्ड, बॉन्ड आदि आते हैं। तो वित्त पूंजी क्या होती है? किसी कंपनी की भौतिक परिसंपत्ति के विपरीत जो चल संपत्ति होती है उसे हम वित्त पूंजी कहते हैं। वित्त पूंजी के अंतर्गत क्या-क्या शामिल किया जाता है? तो स्टॉक, गोल्ड, बॉन्ड आदि इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। दोस्तों, अगर आप बीस की प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और 2020 की प्रारंभिक परीक्षा में आप 80 से अधिक नंबर लाना चाहते हैं, अर्थात 80 प्रश्न सही करना चाहते हैं और 160 से अधिक नंबर लाना चाहते हैं, तो आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी जो प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज है वह मात्र पाँच सौ रुपये में आपको उपलब्ध कराई जा रही है, जिसके माध्यम से आपको 50 एफ एल टीज उपलब्ध कराए जाएंगे, जिसके तहत आपके 5000 प्रश्न कवर होंगे। और दोस्तों, प्रारंभिक परीक्षा में सफलता का मूल मंत्र यही है, आप जितने अधिक से अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व करेंगे आप सफलता के उतने ही निकट पहुंचते जाएंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व करने से आपके 160 से अधिक नंबर प्रारंभिक परीक्षा में पेपर वन में आ सकते हैं। तो आप अधिक से अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व करने के लिए हमारी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको निःशुल्क क्विज की सुविधा उपलब्ध कराई गई है, जिसके माध्यम से प्रतिदिन 10 से 20 प्रश्न आपको वस्तुनिष्ठ उपलब्ध कराए जाते हैं, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को और अधिक सुदृढ़ कर सकते हैं। तो शीघ्रातिशीघ्र आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि क्विज के साथ साथ ही अन्य महत्वपूर्ण कंटेंट भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से लगातार उपलब्ध कराया जाता है। हमारा जो अगला थ्री मार्कर है वह है प्रतिवाही प्रभाव क्या होता है। तो वह स्थिति जब अर्थव्यवस्था के एक क्षेत्र में समृद्धि का अन्य क्षेत्रों की समृद्धि पर विपरीत प्रभाव पड़ता है तो वह प्रतिवाही प्रभाव कहलाता है। जब वह स्थिति जब अर्थव्यवस्था के एक क्षेत्र में समृद्धि का अन्य क्षेत्रों की समृद्धि पर विपरीत प्रभाव पड़ता है तो वह प्रतिवाही प्रभाव कहलाता है। अर्थात जैसे प्राथमिक क्षेत्र है, प्राथमिक क्षेत्र की अगर समृद्धि हो रही है और जबकि द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र पर इसका विपरीत प्रभाव पड़ रहा है तो इसे हम प्रतिवाही प्रभाव कहेंगे। यह संकल्पना किसने दी थी? तो यह संकल्पना जो दी थी वह गुन्नार मिर्डल ने दी थी। तो यहाँ पर यह आपका एक इम्पोर्टेंट फैक्ट जुड़ जाएगा जो कि आपके नंबर को इंक्रीज करने में सहायक होगा। दोस्तों, आप हमें फेसबुक और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हम Winners Education Point के नाम से आपको अपनी निःशुल्क सेवाएं लगातार प्रदान कर रहे हैं। तो आप शीघ्रातिशीघ्र हमारे फेसबुक और इंस्टा पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको प्रारंभिक परीक्षा या मुख्य परीक्षा से संबंध में जिस भी टॉपिक में कोई भी परेशानी हो तो आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम शीघ्रातिशीघ्र उस विषय से संबंध में आपको हमारा वीडियो अवेलेबल कराने के लिए सदैव तत्पर हैं, क्योंकि हमारे चैनल का एकमात्र उद्देश्य आपका सिलेक्शन है। आपका सिलेक्शन ही हमारे चैनल की सफलता है। तो आप अधिक से अधिक मात्रा में हमारे चैनल के साथ जुड़ें और हमारे चैनल के माध्यम से जो निःशुल्क कंटेंट आपको उपलब्ध कराया जा रहा है उसका लाभ लें। चाहे कोई भी परीक्षा हो, चाहे आयोग की परीक्षाएं हों या फिर व्यापम की परीक्षा हो, एसएससी परीक्षा हो, रेलवे एनटीपीसी परीक्षा हो, कोई भी परीक्षा हो, सभी से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट आपको हमारे चैनल के माध्यम से लगातार उपलब्ध कराया जा रहा है। तो आप अपने दोस्तों को भी इन्फॉर्म कर सकते हैं, हमारे चैनल के बारे में बता सकते हैं। आप हमारे चैनल की जो लिंक है उसे अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में लगा सकते हैं, अपने व्हाट्सएप, अपने फेसबुक के व्हाट्सएप के ग्रुप में शेयर कर सकते हैं, ताकि हमारे ग्रुप, हमारे चैनल से अधिक से अधिक सब्सक्राइबर हो सकें और अधिक से अधिक लोगों लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से लाभ हो सके। तो शीघ्रतिशीघ्र आप हमारे दस हज़ार सब्सक्राइबर का लक्ष्य पूरा करा, करवाइए और जिस भी सब विषय के संबंध में आपको कोई भी परेशानी हो तो आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं, हम उस विषय में आपको हमारा वीडियो उपलब्ध कराने के लिए तत्पर रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।